नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। 31 मार्च को भारत सरकार की प्रेस सूचना कार्यालय यानी Press Information Bureau ने गृह मंत्रालय का एक प्रेस विज्ञप्ति जारी किया। शीर्षक या यूं कहिए इंट्रो लाइन, उसमें प्रधानमंत्री Narendra Modi के प्रति रेवरेंस स्पष्ट था। प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi के दूरदर्शी नेतृत्व में भारत सरकार ने एक महत्वपूर्ण कदम के तहत डॉट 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 आगे विज्ञप्ति चलती रही। इस लाइन को पढ़ते ही मुझे अपने बचपन के रेडियो समाचार उसकी याद आ गई या फिर दूरदर्शन के शुरुआती दिनों के समाचार बुलेटिनों की। बुलेटिन्स में बात प्रधानमंत्री के नाम से शुरू होती थी और खत्म भी वहीं। पहले जनसंघ के नेता इंदिरा गांधी का नाम जपने पर सरकार को क्रिटिसाइज करते थे, बाद में भारतीय जनता पार्टी के नेता रिडिक्यूल करते थे जब जब न्यूज रीडर्स बोलना शुरू करते थे। आज प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने और आगे उसके बाद खबर पड़ी जाती थी, उसको भी क्रिटिसाइज करते थे BJP के नेता। वही चीज हो रही है आज। फैसले से ज्यादा मोदी जी का रेफरेंस जरूरी है। 1849 में फ्रेंच लेखक जां बाप्तिस्ते अल्फोंसो का ने लिखा था कि the more things change the more they stay the same. बस एक चीज बदली है। पहले जब सरकार को क्रिटिसाइज करते थे तब कोई देशद्रोह का आरोप नहीं लगाता था। अब ये आम बात है। बोलना हो, लिखना, पढ़ना या शायद सुनना भी, सब एंटी नेशनल। खैर, पीआईबी के न्यूज रिलीज पर वापस आते हैं। सरकार ने ऐलान किया, मोदी के दूरदर्शी नेतृत्व ने एक महत्वपूर्ण कदम लिया है। दशकों बाद नागालैंड, असम और मणिपुर से सशस्त्र बल विशेष अधिकार अधिनियम या यूं समझिए Armed Forces Special Powers Act, जिसको हम लोग बोलचाल के भाषा में AFSPA कहते हैं, वहां अशांत क्षेत्रों को कम करने का निर्णय किया गया है। विज्ञप्ति में भक्ति भाव आगे और भी था। गृह मंत्री श्री Amit shah ने कहा, मोदी जी की अटूट प्रतिबद्धता के कारण हमारा पूर्वोत्तर क्षेत्र जो दशकों से उपेक्षित था, अब शांति, समृद्धि और अभूतपूर्व विकास के एक नए युग की तरफ उजा मतलब जा रहा है। इसके लिए मैं मोदी जी को धन्यवाद करता हूं। AFSPA को इन इलाकों से हटाया जा रहा है। नागालैंड में सात जिलों में से पंद्रह थाना क्षेत्र, मणिपुर के छह जिलों में पंद्रह पुलिस थाना क्षेत्र से और तेईस जिले पूरी तरह से एक जिला पार्शली असम से। खास बात यह है कि ये एक अप्रैल से ये आदेश फिलहाल मात्र छह महीने के लिए होगा। नागालैंड में तेरह जिले के 57 पुलिस थाने में अभी भी AFSPA लागू है। ये कानून मणिपुर में 16 जिले के 82 पुलिस थानों में अभी भी आ, मतलब एप्लीकेबल है। साथ ही Arunachal Pradesh में स्टेटस को मेंटेन किया जाएगा। तिरप, चांगलांग और लोंगडिंग के तीन जिले और नामसाई और महादेवपुर के दो पुलिस थानों में AFSPA लागू रहेगा। इन जगहों पर अक्टूबर 2021 में कानून को लागू किया गया था। इस निर्णय की तात्कालिक पृष्ठभूमि ये है। सितंबर 2021 में केंद्रीय गृह सचिव ने सभी पूर्वोत्तर नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स में AFSPA के तहत जो डिस्टर्ब्ड एरियाज थे उसकी समीक्षा की थी। दिसंबर में गृह मंत्री ने एक कमेटी बनाई थी। कई मीटिंग्स और कमिटीज का सिलसिला चलता रहा और अल्टीमेटली ये फैसला लिया गया। इसमें कोई संदेह नहीं, कुछ क्षेत्रों में AFSPA के एप्लीकेबिलिटी में ढील देने का सरकार का निर्णय मुख्य रूप से हिंसा में कमी और एडमिनिस्ट्रेटिव कारणों से है, ना कि कोई सैद्धांतिक प्रश्न का जवाब है कि क्या AFSPA इन राज्यों में सुरक्षा के लिए आवश्यक है। कोई डाउट नहीं है, सरकार के निर्णय का उद्देश्य दिसंबर 2021 में नागालैंड के मोन जिले में 14 नागरिकों की हत्या से जो नाराजगी पैदा हुई थी उसको शांत करने के लिए लिया गया है। ये याद किया जाना चाहिए कि नागालैंड में मोन जिले को सबसे पहले अशांत क्षेत्र के रूप में नोटिफाई किया गया था सितंबर 1991 में। उसके बाद संपूर्ण नागालैंड को फाइनली अप्रैल 1995 में डिस्टर्ब्ड एरिया घोषित किया गया था।
सरकार इस लिमिटेड विड्रॉवल के फैसले को ऐतिहासिक बता रही है। सरकार, उसके मंत्री, जैसे कि हमने देखा, खुद की पीठ थपथपा रहे हैं, लेकिन कानून को पूरी तरह से रिपील करने की बात पर कंप्लीट रेडियो साइलेंस या चुप्पी है। साथ ही अन्य राज्यों में, स्पेशली कश्मीर में, जहां लोगों और सुरक्षा बलों के बीच संघर्ष जारी है और जनता पूरी तरह से एलियनेटेड है, सरकार ने कोई संकेत नहीं दिया है। क्या रणनीति बदलने का इरादा है? यह चुप्पी सरकार में अवेयरनेस के बावजूद है। सत्ता पक्ष के सब जानते हैं। AFSPA ने निर्दोष नागरिकों का, अक्सर पूरे परिवारों के जीवन नष्ट कर दिए हैं। उत्तर पूर्वी राज्यों के लिए AFSPA 1958 में पारित किया गया था। इस कानून को शुरू में असम और मणिपुर में लागू किया गया था। 1972 में संशोधन के बाद इसे मेघालय, नागालैंड, Tripura और Arunachal Pradesh में भी लागू किया गया था। AFSPA नागा गुटों द्वारा रिबेलियन को काउंटर करने के लिए पारित किया गया था। 1972 में इसे मेघालय, नागालैंड, Tripura, Mizoram और Arunachal Pradesh तक बढ़ा दिया गया था। 1990 में इसे कश्मीर घाटी में लागू किया गया था। ये अभी भी वहां लागू है। हालांकि सरकार का दावा है कि केंद्र शासित प्रदेश में, यूनियन टेरिटरी में स्थिति सामान्य है। 18 साल तक ऑपरेशनल रहने के बाद Tripura में AFSPA वापस ले लिया गया था 2015 में, अल्टीमेटली 2015 में। 2018 में मेघालय से AFSPA हटा लिया गया था। 2004 में सरकार ने जस्टिस जीवन रेड्डी कमेटी की नियुक्ति की थी। समिति ने सरकार से सिफारिश की ये अधिनियम को निरस्त या रिपील किया जाना चाहिए। सेकंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स कमेटी, जिसके अध्यक्ष उस वक्त के केंद्रीय कानून मंत्री एम वीरप्पा मोइली थे, उन्होंने भी AFSPA को रिपील करने को कहा था। सुप्रीम कोर्ट द्वारा एक नियुक्त जस्टिस एन संतोष हेगड़े समिति ने 2013 में एनकाउंटर डेथ्स की जांच करने के बाद ये सुझाव दिया कि अधिनियम को हर छह महीने में समीक्षा की जानी चाहिए, ये देखने के लिए कि कानून आवश्यक है या नहीं।
2016 में सुप्रीम कोर्ट ने भी रूल किया था कि आर्म्ड फोर्सेस जांच से मुक्त नहीं हो सकते, डिस्टर्ब्ड एरिया और नो डिस्टर्ब्ड एरिया। इन सभी सिफारिशों के बाद ये पूछना जरूरी है कि क्या कानून बना रहना चाहिए या इसे खत्म किया जाना चाहिए। AFSPA British Indian Armed Forces Special Powers Ordinance 1942 पर आधारित था। ये कॉलोनियल कानून भारत छोड़ो आंदोलन को दबाने के लिए बनाया गया था। स्वतंत्रता के बाद भारत सरकार ने उत्तर पूर्व में उग्रवाद को नियंत्रित करने के लिए विभिन्न कानून बनाए थे। Assam Maintenance of Public Order Autonomous Districts Act of 1953, the Assam Disturbed Areas Act of 1955। AFSPA के पहले ये पारित किए गए थे ये दो कानून। इन सिफारिशों के बाद क्या कुछ लिमिटेड एरिया से ये सिंबॉलिक विड्रॉवल से इन राज्यों में स्थिति सामान्य बन पाएगी? AFSPA के दुरुपयोग के इतिहास को देखते हुए मेरे मन में चंद बुनियादी सवाल आते हैं। क्या भारत ने 1958 से चली आ रही काउंटर इंसर्जेंसी प्रैक्टिसेस या टैक्टिक्स ने वास्तव में राजनीतिक हिंसा को समाप्त या थोड़ा भी रिजॉल्व करने में किसी भी तरह से मदद की है? क्या आर्मी का यही काम है उन कॉन्फ्लिक्ट्स को कंट्रोल करने की कोशिश में अपने सैनिकों को दांव पर लगाएं जो एसेंशियली राजनीतिक या फिर आइडियोलॉजिकल मुद्दे हैं? मेरे इन सवालों का जवाब अगर आपको भी वही समझ में आता है जिसकी तरफ मैं इशारा कर रहा हूं, तब विकल्प क्या है? AFSPA के मिसयूज का बहुत लंबा इतिहास है। जिन एरियाज में AFSPA लागू किया जाता है वहां ह्यूमन राइट्स के हनन के लिए आर्म्ड फोर्सेस के खिलाफ मुकदमा चलने का अनुरोध शायद ही कभी सरकार देती है। राष्ट्रीय सुरक्षा का हवाला दिया जाता है। 1958 में जब AFSPA पारित हुआ तो संसद में सरकार ने बताया कि एक वर्ष से अधिक नहीं चलेगी। 2022 में अभी भी हम उस साल के खत्म होने का इंतजार कर रहे हैं। इस कानून का कैरेक्टर टोटलिटेरियन है। आर्म्ड फोर्सेस को कंप्लीट इम्यूनिटी मिलती है।
कितना इफेक्टिव ये रिलैक्सेशन होगा आप भी जानते हैं और मैं भी। AFSPA का जब तक टोटल रिपील नहीं होता है, बाकी सब फैसले मात्र टोकनिज्म है। नमस्कार।